हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ शुद्ध और शाकाहारी मछली की रेसिपी। सुन के यकीन नहीं हो रहा है ना, लेकिन आज हम एकदम प्योर वेजिटेरियन मछली बनाएंगे। तो फ्रेंड, इसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। शाकाहारी मछली बनाने के लिए ले लेंगे एक कप बेसन। जी हाँ, आज हम जो मछली बनाएंगे वो बनाएंगे बेसन की। तो इसके लिए इसे एक बड़े बर्तन में पलट लेंगे और पलटने के बाद यहाँ पे डालूंगी मैं एक चौथाई नमक और साथ ही साथ एक चौथाई हल्दी पाउडर, एक चौथाई धनिया पाउडर, एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो और भी मसाले आप डाल सकते हैं और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें पानी डाल लेंगे, थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक डो बना लेंगे सॉफ्ट सा। बेसन के गट्टे तो आपने बहुत खाए होंगे, तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनता है। और बेसन को गूंथने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, ये आसानी से बहुत जल्दी गूंथ जाता है। और हल्का सा हाथों में तेल लगा लेंगे ताकि जो बेसन का डो है एकदम सॉफ्ट हो जाए और इसे दो मिनट के लिए रख देंगे। मछली बनानी है तो उसके लिए और भी चीज़ चाहिए, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है पनीर। यहाँ पे सिर्फ मैंने 100 ग्राम पनीर का ही इस्तेमाल करा है। एक कप बेसन के लिए 100 ग्राम पनीर बहुत है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप पनीर का इस्तेमाल ज़्यादा कर सकते हैं। और पनीर को अच्छे से इस तरीके से क्रश कर लेंगे। पनीर डालने से बेसन की जो सब्जी है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। और ये देखिए, ये अच्छे से क्रश हो चुका है। यहाँ पे नमक डालेंगे एक चौथाई, साथ में एक चौथाई हल्दी पाउडर और एक चौथाई धनिया पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं यहाँ पे ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। आप यहाँ पे Garam Masala, Red Chilli Powder या फिर आप हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखिए, ये मिक्स हो चुका है। और अब जो हमने बेसन गूँथ के रखा था उसे ले लेंगे और इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे, जिस तरीके से रोटी के लिए बनाते हैं, लेकिन इसकी एकदम छोटी-छोटी लोई बनानी है इस तरीके से। इसी तरीके से दूसरी लोई भी बना लेती हूँ। ये देखिए, दूसरी लोई भी बनके तैयार है। इसी तरीके से बाकी सभी लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, इसकी जो है कम से कम सात लोइयाँ बनी हैं। और अब क्या करेंगे, एक लोई उठाएंगे और एक चकला ले लेंगे और इसमें हल्का सा तेल लगा लेंगे। और तेल लगाने के बाद जो लोई हमने ली थी ना, उसे रख देंगे और इसे बेलन से बेल लेंगे। जिस तरीके से पूरी बेलते हैं उतना ही हमें इसका साइज़ रखना है, उससे ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे। अगर बेलते टाइम बेसन चिपकता है तो हल्का सा इसमें तेल लगा के बेल सकते हैं, जिससे कि ये चिपकेगा नहीं। और ये देखिए, पूरी के बराबर हमारा बेल चुका है। और जो हमने पनीर बनाया था ना, उसकी हम इसकी स्टफिंग करेंगे। तो इसके लिए एक चम्मच लेके बीचों बीच में पनीर को रख देंगे। पनीर की स्टफिंग ज़्यादा नहीं करनी है, नहीं तो पनीर बेसन से बाहर आ जाएगा। और यहाँ पे मैंने आधी चम्मच पनीर और डाला है और हाथों से इसे इस तरीके से सेट कर लेंगे ताकि जो पनीर है वो बाहर ना निकले। और अब चाकू से इस तरीके से कट लगा लेंगे दोनों साइड। जितने हिस्से में पनीर रखा है उतना हिस्सा छोड़ के बाकी के हिस्सों में इस तरीके से कम से कम छः से सात कट लगा लेंगे, क्योंकि हमें इसका आकार देना है मछली वाला, तो इसलिए इस कट को ज़रूर लगाएं। और जो पहला कट है उसे इस तरीके से उठाएंगे दोनों हाथों से और इसे इस तरीके से आपस में जोड़ देंगे। ये देखिए, ये बन गई हमारी मछली का मुंह। और बाकी के हिस्से को भी इस तरीके से उठाते हुए हम जोड़ते जाएंगे। जो कट हम आपस में जोड़ रहे हैं इन्हें अच्छे से हाथों से प्रेस करके जोड़ते जाएं, नहीं तो जो पनीर की स्टफिंग है वो बाहर निकल जाएगी। फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो पनीर और बेसन का जो कॉम्बिनेशन होता है ना, खाने में बहुत टेस्टी बनता है। और ये देखिए, सभी को मैंने अच्छे से जोड़ दिया है और जो ये लास्ट वाला सिरा है ना, उसे इस तरीके से आपस में जोड़ देंगे ऊपर की तरफ। और ऊपर की तरफ जोड़ने के बाद इसे हाथों से प्रेस कर लेंगे ताकि जो स्टफिंग है वो निकले ना। और पिछला हिस्सा उंगली से इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। और जब ये अच्छे से प्रेस हो जाए तो कांटे वाला चम्मच ले लेंगे और इसे इस तरीके से दबा लेंगे। और ये देखिए, बन गई हमारी मछली की पूंछ। और अब बनाएंगे आंखें। इसके लिए मैंने यहाँ पे काली मिर्च ली है, तो काली मिर्च को जो सिरा है ना उस पर इस तरीके से लगा देंगे और हल्का सा हाथों से प्रेस कर लेंगे ताकि काली मिर्च निकले ना। और ये देखिए, एक मछली हमारी बनके तैयार है। दिखने में कितनी अच्छी लग रही है ना हमारी मछली। और अब इसे एक प्लेट में रख देंगे। और इसी तरीके से मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। लोई लेंगे बेसन की और इसे बेल लेंगे। और जब ये अच्छे से बेल जाए तो आप एक काम कर सकते हैं, इसे साइड साइड से पहले कट कर सकते हैं, बाद में पनीर की स्टफिंग कर सकते हैं इस तरीके से, जिस तरीके से मैं कट कर रही हूँ। दोनों तरीकों में से जो आपको सही लगे आप उसका इस्तेमाल करें। और ये देखिए, कटने के बाद यहाँ पे हाथों से पनीर भर देंगे स्टफिंग के लिए। और उसके बाद फिर से वही करेंगे, पहला सिरा उठाएंगे और इसे इस तरीके से दोनों साइड से उठा के आपस में जोड़ देंगे। जोड़ने से बन जाएगा मछली का सर। और बाकी के सब हिस्से इस तरीके से पीछे की तरफ के लिए जोड़ते जाएंगे। आप किसी के भी सामने पहली बार ये सब्जी परोसेंगे तो सच में कोई भी यकीन नहीं करेगा कि आपने ये बेसन और पनीर से बनाया है। खाने वाले भी कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये जो मछली है बिना कांटे वाली आई तो आई कहाँ से। और ये देखिए, सभी को अच्छे से मैंने प्रेस कर लिया है। और फिर से वही करेंगे, जो पिछला वाला हिस्सा है उसे इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। और प्रेस करने के बाद कांटे वाले चम्मच से इस तरीके से कर लेंगे। बन गई मछली की पूंछ। और लगा देंगे हम मछली की आंखें। सच में यकीन नहीं हो रहा है ना, जो वेजिटेरियन है वो इस तरीके से मछली को बना के खा सकते हैं अगर मन करे तो। और इसी तरीके से बाकी मछलियाँ भी बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, सभी को मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। और अब बनाएंगे इसे बनाने की तैयारी। उसके लिए पहले बनाएंगे मसाला। इसके लिए मिक्सी जार ले लेंगे। मिक्सी जार में डालेंगे एक चम्मच जीरा, साथ ही डालेंगे एक चम्मच पीली सरसों। पीली सरसों तो भाई मछली का स्वाद बढ़ा देती है। और साथ में यहाँ पे डालेंगे लहसुन और डालेंगे यहाँ पे कटी हुई प्याज।
मैं इस सब्ज़ी में टमाटर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करूँगी और अब इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे और ये देखिए, ये अच्छे से ग्राइंड हो चुके हैं। और अब करते हैं इसे बनाने की तैयारी। इसके लिए कढ़ाई में तेल डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच और तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे हाई फ्लेम पे। और जैसे ही तेल गर्म हो तो सबसे पहले जो मछलियाँ बना के रखी थी ना, इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से बेसन का जो कच्चापन है वो दूर हो जाएगा और इससे जो टेस्ट है वो भी अच्छा आएगा। आप इसे स्टीम भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप चाहे फ्राई करें या फिर स्टीम करें। और इसे सारे साइड से अच्छे से पका लेंगे ताकि जो बेसन है वो कहीं से भी कच्चा ना रह जाए। सभी मछलियों को लो फ्लेम पे ही हमें फ्राई करना है, हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे। और जब ये एक साइड से पक जाए तो इन्हें अलट पलट के हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए जो मछलियाँ हैं वो फ्राई हो चुकी हैं, तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी मछलियाँ भी फ्राई कर लेंगे। और अब करते हैं हम इन्हें बनाने की तैयारी। इसके लिए कढ़ाई में एक चम्मच जीरा डालेंगे, दो तेज पत्ता और इसे हल्का सा चला लेंगे मीडियम फ्लेम पे। और जब चलाने के बाद अब इसमें हम डालेंगे मसाले जो हमने पीस के रखे हुए थे ना, उसे हम इसमें डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने गैस का जो फ्लेम है मीडियम टू लो रखा हुआ है। जब भी मसाले पकाएं तो मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाएं और इसे अच्छे से पका लेंगे कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए, जिससे कि प्याज का कच्चापन दूर हो जाए और जो प्याज है वो अच्छे से भुन जाए। प्याज जले ना तो इसके लिए मैं यहाँ पे डाल दूँगी दो से तीन चम्मच पानी, ताकि जो प्याज है वो जले ना। और इसे अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे और इसे भून लेंगे। प्याज भूनते समय पानी ज़रूर डालें, नहीं तो जो प्याज है वो जल जाएगा। और देखिए प्याज अच्छे से भुन चुका है। यहाँ पे मैं डाल दूँगी एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और साथ में यहाँ पे डालूँगी आधी चम्मच हल्दी पाउडर और इसे एक मिनट के लिए पका लूँगी प्याज के साथ। इससे जो कलर है वो बहुत अच्छा आएगा। और ये देखिए सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं डालूँगी तीन से चार बड़े चम्मच दही, जो कि मैंने फेंट लिया था चम्मच से। और इसे मीडियम फ्लेम पे हम चलाते रहेंगे, नहीं तो जो दही है वो फट जाएगी। तो इसे तब तक चलाते रहें जब तक कि ये पक ना जाए। और ये देखिए यहाँ पे ये पक चुका है। और अब डालेंगे यहाँ पे सूखे मसाले। यहाँ पे नमक लिया है आधी चम्मच। ध्यान रहे नमक और सभी मसालों का इस्तेमाल हमने पहले भी करा हुआ है, तो ध्यान से करें। एक चम्मच डाला धनिया पाउडर, आधी चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच डालेंगे Garam masala. टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैं डालूंगी एक चम्मच Kasuri methi. इससे जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। और इसे अच्छे से मिक्स करके मीडियम टू लो फ्लेम पे पका लेंगे जब तक कि इसमें से तेल जो सेपरेट ना हो जाए और मसाले अच्छे से पक ना जाए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है ताकि मसाला जले ना, और इसे करछी से चला लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे टमाटर का इस्तेमाल नहीं करा है, तो इसलिए थोड़ा सा खट्टापन लाने के लिए मैंने यहाँ पे दही का इस्तेमाल करा है। आप चाहे तो यहाँ पे टमाटर भी डाल सकते हैं। और ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो अब बनाएंगे हम ग्रेवी। इसके लिए यहाँ पे एक गिलास पानी डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे।
ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसे हम पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए, जब तक कि इसमें एक उबाल ना आ जाए। और ये देखिए यहाँ पे एक उबाल आ चुका है। तो आप क्या करेंगे, करछी से इसे चला लेंगे और चलाने के बाद अब इसमें डालेंगे जो हमने मछलियाँ फ्राई करके रखी थी ना बेसन की, उसे डाल देंगे। सभी मछलियों को ग्रेवी के साथ दो से तीन मिनट के लिए पकाएं, उससे ज़्यादा ना पकाएं, नहीं तो जो मछलियाँ हैं वो पहले ही टूट जाएंगी। और सभी मछलियों को डालने के बाद एक बार करछी से चला लेंगे और कम से कम दो से तीन मिनट के लिए इसे पका लेंगे। और ये देखिए यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। तो अब क्या करेंगे, इसे हल्का सा करछी से चला लेंगे और चलाने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी कटा हुआ बारीक हरा धनिया और इसे करछी से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए सब्जी हमारी बनके तैयार है और गैस कर देंगे बंद और इसे करेंगे सर्व। आपने देखा फ्रेंड कितनी मज़ेदार है बेसन की रेसिपी, सच में है ना एकदम अलग रेसिपी। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और ये देखिए सभी को मैंने यहाँ पे सर्व कर दिया है और इसके ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी नई वीडियो आए सबसे पहले आपको मिले। तो फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे हम नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।